जनादेश का संदेश तो बिल्कुल साफ साफ है, लेकिन महोदय ग्रहण नहीं कर रहे हैं। मुझे वो कहा कहावत याद आती है कि रस्सी जल गई लेकिन ऐठन नहीं गई। मतलब चुनाव में 2024 के लोकसभा चुनाव में भारत के नागरिकों ने साफ साफ संकेत दे दिया है कि केवल सांप्रदायिकता की राजनीति नहीं चलेगी, केवल जातिवाद की राजनीति नहीं चलेगी, केवल जुमलेबाजी नहीं चलेगी। काम करना पड़ेगा, बच्चों के रोजगार की तरफ ध्यान देना पड़ेगा, शिक्षा की तरफ ध्यान देना पड़ेगा, स्वास्थ्य की तरफ ध्यान देना पड़ेगा, अग्निवीर हटानी पड़ेगी। अग्नि चार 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 साल की ठेके पर नौकरी फौज में नहीं चलेगी। लेकिन सुधांशु जी आज भी अपने वक्तव्य में वही हिंदू muslim समीकरण बैठा रहे हैं, उसका वोट उधर चला गया, उसका वोट उधर चला गया। अरे साहब, हमारी छोड़िए, अपनी चिंता करिए। हम तो जो हैं अपने दम पर हैं। हम तो हम किसी की समाजवादी पार्टी किसी की कृपा पर राजनीति नहीं करती है, समाजवादी पार्टी अपने दम पर राजनीति करती है। और हमारा तो सिद्धांत है कि गैर परों से उड़ सकते हो हद से हद दीवारों तक, आसमान में वही उड़ेंगे जिनके अपने पर होंगे। तो हमारे तो अपने पर मजबूत हैं। लेकिन इस जनादेश के जो संदेश हैं, बहुत संक्षेप में दो तीन बात बता देता हूं।
जी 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 जी।
एक तो ये संकेत है, हमें बहुत अच्छा लगा, बहुत मन प्रसन्न हुआ जब nda की मीटिंग हुई तो बराबर में राजनाथ सिंह जी बैठे थे, इधर नीतीश कुमार जी बैठे थे, फिर वो गडकरी जी बैठे थे, jp nadda जी बैठे थे।
पर ये पहले भी बैठते थे ऐसे ही।
ना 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 ना,
मैं पुरानी तस्वीरें
ना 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 ना, ये तो
यहां
दिखा दूंगा।
फोटो देख लीजिए।
से कुर्ता पकड़ के, यहां से कुर्ता पकड़ के फोटो फ्रेम से हटा दिया जाता था ऐसे। सबने देखा, पूरे देश ने देखा है। एक तो जनादेश का संदेश यह है कि अब लोगों का सम्मान करना पड़ेगा।
ठीक है, आपने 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 बोला आपने बोला मैं nda से ही बानगी करवा लेता हूं।
दूसरा जनादेश का संदेश ये, बस दो दो बात, केवल दो, केवल दस सेकंड।
हमारे साथ जेडीयू नहीं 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 इस पर इस पे नहीं नहीं इस पे फैक्ट चेक होना जरूरी है। आप बताइए, क्या nda की बैठक में पहले बगल में नीतीश कुमार नहीं बैठते थे, राजनाथ सिंह, jp nadda, amitshah नहीं बैठते थे? आप मुझे बताइए।
अटल बिहारी वाजपेयी जी के जमाने से नीतीश कुमार, जॉर्ज फर्नांडिस सब साथ बैठते थे और nda उन्हीं लोगों ने बनाया था। कभी एक दो बार अगर स्थिति बदली थी, उस जमाने में भी नरेंद्र मोदी जी ने आगे बढ़कर हमेशा नीतीश कुमार को अपने साथ लाने की कोशिश की।
बदली थी, बता दी है, बदली थी स्थिति,
आपको आपको वो मंच याद नहीं है जहां वो नीतीश कुमार जी को बार बार अपने पास ला रहे हैं।
बदली, सच बोल दिया उन्होंने, सच बोल
आपको वो मंच याद नहीं है जहां वो पकड़ पकड़ कर ला रहे हैं चंद्रबाबू नायडू को, उनके मन में सम्मान था।
यस,
आपको वो इंटरव्यू याद नहीं है जिसमें नीतीश कुमार के बारे में कह रहे हैं कि ये व्यक्ति समाजवादी है, परिवारवादी के खिलाफ है। ठीक है, आपको सैंतीस सीट मिला है, मैं उस चीज पर आऊंगा, जनादेश के संदेश को मैं बताऊंगा।
दिया। <laughs> अमीश जी,
आप जो कह रहे थे एक प्रतिशत वोट घटा है इधर उधर, भारतीय जनता पार्टी का भी, और हमारे बिहार में तो जनादेश बहुत स्पष्ट आया।
nda ने सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किया।
नहीं, मैं वही समझने का प्रयास कर रहा हूं।
amish devgan जी, वोटों का गणित कभी कभी स्पष्ट जनादेश को यह नहीं बता जाता कि उस नेता के प्रति अविश्वास पैदा हुआ है, उसकी नीतियों के प्रति ऐसा हुआ है। कुछ वोट अलग अलग गुना भाग के कारण उत्तर प्रदेश में पड़े हैं। उस लोकल राजनीति को भारतीय जनता पार्टी को समझने की जरूरत है।
जी जी जी
बिहार में भी एक ऐसी एक घटना हुई है ये कि जब भी।
विवेक, अच्छा विवेक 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 जी, आपके लिए संदेश क्या है? एनी राजा हार गई वायनाड से?
मेरा एनालिसिस ये है कि पहली चीज, मैं सुधांशु जी को बधाई देता हूं कि आपने सरकार बनाई, आपकी सरकार आई है, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं, सरकार बनी है इस देश में। लेकिन बधाई सबसे ज्यादा इस देश की जनता को है जिसने बैलेंस्ड फ्रैक्चर्ड मैंडेट दिया, वही नहीं वो सांप्रदायिकता के नाम पे। और जैसे मैंने पिछले debate में कहा था, अयोध्या, चित्रकूट, नासिक और ऐसे मैं चार पांच और जगह आपको बता सकता हूं जो हमारे हिंदू समाज के धार्मिक तीर्थ स्थल माने गए हैं, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को रिजेक्ट करके डेवलपमेंट को अपनाया, क्योंकि इनका मॉडल ऑफ डेवलपमेंट जो लेकर के वहां पे गए थे वो लोकल्स को सूट नहीं करा।
लोकल्स को सूट नहीं करा। आपने अपने पॉइंट को, आपने बोला, आपने आपने बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट बोला, आपने बोला जो धार्मिक एजेंडा था वो सूट नहीं करा।
दूसरी बात जी
मैं एक आंकड़ा, एक लोकसभा है धुले लोकसभा, और उसमें छह विधानसभा है, धुले ग्रामीण, सिंदखेड़ा, मालेगांव आउटर, बलगान, धुले शहर और मालेगांव सेंट्रल।
जी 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 जी
पांचों विधानसभाओं में भारतीय जनता पार्टी लगभग लगभग अपनी सीट को जीत रही थी, लेकिन जैसे ही मालेगांव सेंट्रल आया, जो muslim बहुल इलाका है, congress को वोट पड़े लगभग दो लाख और बीजेपी को वोट पड़े साढ़े चार हजार। congress अंत में चुनाव जीती अड़तीस सौ इकतीस वोटों से। मैं जानना चाह रहा हूं, ये जो पांच विधानसभा के लोग वोट कर रहे थे, ये किस आधार पर वोट कर रहे थे?
जी जी
ये विकास के आधार पर वोट नहीं कर रहे थे। और जो muslim बहुल मालेगांव सेंट्रल था, वहां दो लाख वोट जो पड़े हैं वो धर्म के आधार पर पड़े हैं या विकास के आधार पर पड़े हैं? बताइए।
देखिए बड़ी जी देखिए देखिए जी जी
पूरी जगह भारतीय जनता पार्टी जीतती आ रही है, लेकिन एक ही जगह हारी और इतनी बुरी तरह से हारी कि सारी ऊपर की पांच विधानसभाओं की लीड छिन्न भिन्न हो जाती है। ये धुले लोकसभा क्षेत्र का इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर डेटा अवेलेबल है, कोई भी इसको चेक कर सकता है।
बिल्कुल ठीक जी बहुत अच्छी बात, हाँ
और एक नहीं, मैं आपको ऐसी पांच कॉन्स्टिट्यूएंसीज और बता सकता हूं जहां यही हाल हुआ है।
ठीक है।
मैं आपको दिल्ली दिल्ली में बाबरपुर का इलाका बता सकता हूं जहां बीजेपी को वोट कितने पड़े हैं और अलायंस को वोट कितने पड़े हैं।
क्या हम्म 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 हम्म
तो मुझे एक बात बताइए कि जो muslim बहुल इलाका है वहां धर्म के आधार पर वोटिंग हुई या विकास के आधार पर वोटिंग हुई?
हम्म और हिंदू बाहुल्य क्षेत्रों में जब आप जाकर के हिंदुत्व का कार्ड लेकर के घूमते हैं, भगवाधारी संतों को घुमाते हैं, राम नाम के नाम पे आपने तो प्राण प्रतिष्ठा ही पहले कर ली, प्रीपोन Shankracharya को उठा करके नदी में फेंक दिया।
नहीं, जानना चाह रहा हूं मैं आपसे,
बोला साहब, अरे बिल्कुल सही
किसने फेंका? ये नहीं बोलेंगे आप Shankracharya को
ये ये क्या मतलब है?
बोलूंगा मैं, बिल्कुल बोलूंगा मैं, मैं कोट कर देता हूं ना,
फिर आंट बोलने लगते हैं। भाई नदी में
नहीं,
मैं
फेंक दिया है वर्ड क्या
Shankracharya को उठा
कोट कर देता हूं ना।
है?
के नदी में फेंक दिया।
नदी में फेंक दिया वर्ड, इसको विड्रॉ करिए।
नहीं, अब आप अब आप अब आप अब आप इंटरप्ट मत करिए, अब आप इंटरप्ट कर रहे हैं सर, फिर मैं इंटरप्ट करूंगा,
नदी में नदी में फेंक दिया वर्ड विड्रॉ करिए। नदी नदी में
विड्रॉ करिए बात, ये नहीं विड्रॉ करिए।
मैं बता देता हूं। नहीं, मैं I
नहीं, नदी में फेंक दिया वर्ड
Shankracharya जी को नदी में फेंक दिया,
will I will not withdraw and I will clarify it.
आपत्तिजनक है। किसने नदी में?
कब फेंका नदी में Shankracharya को?
सुन लीजिए, Shankracharya पुरी के सुनिए अब आप, नो शाउटिंग।
मैं आपको बताता हूँ, जयेंद्र सरस्वती को, जयेंद्र सरस्वती को जेल में डालने का काम किया था, उन्हें जेल में फेंका था आप लोगों ने।
उनके, मैं उनके स्टेटमेंट बता देता हूं आपको। यह सिंबोलिज्म में मैंने बोला था नदी में फेंका, फिजिकली नहीं होता। जब पुरी के Shankracharya कहते हैं कि मैं क्या करूंगा अयोध्या में जाकर के, जब नरेंद्र मोदी प्राण प्रतिष्ठा करेंगे तो Shankracharya क्या ताली बजाएगा? ये नदी में फेंकना होता है।
ठीक ठीक ठीक, आपने अब आपने अपनी बात को रखा, अब आपने अपनी बात sudhanshu trivedi, अब अब इत्मीनान इत्मीनान से ज्यादा ओके, आपने बोला कि ये नदी में फेंकना है, ये नदी में फेंकना है, जी जी, और और ठीक ठीक है, ठीक है, ओके ओके, मैं मैं जवाब, ओके, sudhanshu trivedi,
जब उन्होंने कहा कि प्राण प्रतिष्ठा की तारीख गलत है तो ये नदी में फेंकना होता है। They have, they have overruled the Shankracharyas और यहां तक कहा, यहां तक कहा कि यह मंदिर रामदासियों का है, इसका Shankracharya से क्या लेना देना, यह नदी में फेंकना ही होता है सर, सिंबॉलिकली वही होता है।
वैसे आज तक किसी मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में Shankracharya आते हैं क्या?
sudhanshu trivedi,
Shankracharya का स्टेटस सबसे ऊंचा माना गया है। वो मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में चुनौती से कहता हूं, कोई एक मंदिर बताइए इसकी प्राण प्रतिष्ठा में आज तक Shankracharya गए हो। और लेफ्ट के लोग जो कहते हैं धर्म एक अफीम है, वो लोग आके आज धार्मिक प्रवचन देना शुरू करते हैं। यह है बदले वक्त का निजाम। और मैं बताना चाहता हूं, जो इन्होंने कहा रस्सी जल गई बल नहीं गया, ये 232 सीटें जो इंडी गठबंधन की काउंट की जा रही है, 75 तो एक दूसरे से लड़ के आए हैं, 20 केरल की, 42 बंगाल की और 13 पंजाब की।
पंजाब की,
75 पे एक दूसरे से लड़के 60 सीटें जीत के आए हैं। छोड़िए, हमारे बारे में कह रहे तब ऐसा होता था, इनका तो अब ऐसा हो रहा है, एक दूसरे के खिलाफ लड़के आए हैं और ज्ञान दे रहे हैं। और सुनिए, इंडी पूरी बात कर लूं सर, पूरी बात कर लूं।
अब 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 उनकी बारी है,
इंडी गठबंधन में रहते हुए मध्य प्रदेश के चुनाव में अखिलेश जी का वो वीडियो याद करिए, उन्होंने कहा congress बहुत चालू पार्टी है और congress वालों ने कहा बहुत चिरकुट पार्टी है, ये तो हमारे गठबंधन से अलग नहीं रहते हुए एक दूसरे को बोला था।
लेकिन सुधांशु जी जी जी
एक लाइन, एक लाइन पूरी बात। मगर एक मजेदार बात यहां बच्चे बैठे तो मुझे याद आता है, देखिए 99 सीटें प्राप्त करके इनके चेहरे की चमक देखिए, आवाज की खनक देखिए, लहजे में धमक देखिए, और 240 पाके हमारे चेहरे पे वो खुशी नहीं है। जानते क्यों? एक बच्चा होता है टॉपर, जिसको डिस्टिंक्शन मार्क्स मिलने थे, अगर डिस्टिंक्शन नहीं मिला तो उसके चेहरे पे मायूसी होती है, और एक धड़ाधड़ धड़ाधड़ फेल हो रहा है और ग्रेस मार्क्स से पास हो गया तो उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता है।
जी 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 जी, एक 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 पॉइंट और, लेकिन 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 सुधांशु, आज आज एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप अयोध्या हार गए, एक नैरेटिव चलाया जा रहा है कि पीडीए के आगे हिंदुत्व की हार हो गई है, अयोध्या हारे हैं आप लोग, भारतीय जनता पार्टी अयोध्या हारी है,
इस चुनाव का वो, वो संदेश है। और इसलिए एक लाइन, एक लाइन सर, एक लाइन कह दो, एक लाइन, एक लाइन पूरी कर देखिए, निश्चित रूप से अयोध्या की पराजय हर व्यक्ति के, हर भारतीय और हर हिंदू के दिल में शूल की तरह चुभने वाली है, परंतु उससे भी बहुत सारी चीजें सीखने को मिलती हैं। जिस आधार पर कहा जा रहा, मैं विनम्रता से पूछना चाहता हूं, जिन लोगों ने कहा इरेडिकेशन ऑफ सनातन धर्म, हिंदू धर्म का समूल नाश, वो भी जीत गए। आप कल्पना कर सकते हैं मक्का में कोई जाके कहे कि इस्लाम का नाश होना चाहिए और वो पार्टी चुनाव जीत जाए, वेटिकन में कोई कहे क्रिश्चियनिटी का नाश होना चाहिए, वो चुनाव जीत जाए। तो हमारे लिए भी बहुत सारे टेक अवे हैं जो सोचने का बात है।
क्या टेक अवे है? चलिए पहले दो टेक अवे क्या है, दो टेक अवे क्या है फिर राजकुमार भाटी।
हाँ, बता रहा हूं, बता रहा हूं, बता रहा हूं। सोचने का टेक अवे यह है कि एक समुदाय को ये सारे सेकुलर दल कहां तक जोड़ के रखते हैं? वो हमास और फिलिस्तीन के लिए भी लड़ता है। जो कहता ऑल आइज ऑन रफा, रफा का नाम नहीं पता होगा किसी को कहां पे रफा है और क्या रफा का लेना देना है। मगर दूसरे में, क्योंकि बात सही है, ये कहते हैं हम हिंदू मुसलमान की बात करते हैं, हाँ हम हिंदू और मुसलमान दोनों की बात करते हैं, ये सिर्फ मुसलमान की बात करते हैं और हिंदू में जात बिरादरी की बात करते हैं। तो इसलिए हमें यह ध्यान रखना होगा कि राष्ट्र को है लोग भूले, स्वार्थ है युग मंत्र सारा, वर्ग जाति विभेद की अब बह रही है कलुष धारा, इस अमा के तिमिर को अब अरुणिमा क्या मान लें हम, हो गए हैं स्वप्न सब साकार कैसे मान लें हम, टल गया सर से व्यथा का भार कैसे मान लें हम।
जी जी
कोई बात नहीं, आगे हम और संघर्ष करेंगे और चिंता मत करिए। ये निन्यानवे जानते कितने पहुंचे? तीन बार मिलाकर इनको उतना सीट नहीं मिली जितनी कि मोदी जी को मिली।
अब 120 तो आप ही ले गए congress.
एक और टेक अवे है, लेफ्ट वाले हम बचपन से सुनते थे, लेफ्ट
जी।
नहीं, लेफ्ट को मत बताइए सर,
कहता है, एक मिनट अब पूरी बात कर लूं सर,
विवेक, विवेक जी अपनी बारी में,
240 में से congress के
पूरी बात
अपनी बारी में।
कितने कैंडिडेट हैं?
कर लूं, पूरी बात कर लूं, आप बोल रहे थे। देखिए हम एक बात बताएं, हम बचपन से सुनते थे कि लेफ्ट ये कहता है कि दुनिया भारत समाज में दो ही वर्ग होते हैं, गरीब और अमीर, प्रोलिटेरिएट और बुर्जुआ।
आपके तो दस ही हैं, बढ़ेंगे तो है नहीं। जी।
मगर आज लेफ्ट कहता है जात, बिरादरी और जो समाज के सबसे बुर्जुआ लोग हैं, सबसे पैसे वाले धनाढ्य नेता हैं, उनके साथ ये खड़े हुए थे।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं,
ये सोच में बदलाव आया
बिल्कुल गलत कह रहे हैं। कास्ट
ये,
और लेफ्ट अब
स्ट्रगल is class
ये अपनी, अपनी
अपने अपने टर्न पे,
struggle.
टर्न में, अपनी टर्न में विवेक जी, अपनी टर्न में आपको निवेदन
एक मिनट, अपने अपने टर्न पे सर, अपने अपने टर्न पे। और लेफ्ट कहता था
पर
शुरुआत में किया था मैंने।
धर्म एक अफीम है, लेफ्ट वाले कहते थे वो ईश्वर के नाम की शपथ नहीं लेते, मगर बंगाल में फुरफुरा शरीफ के गद्दी नशी पीरजादा अब्बास सिद्दीकी की पार्टी के आगे सिजदा करके गठबंधन करते हैं।
आप उनको ज्यादा समय दे रहे हैं।
यानी सोच में कितना बदलाव आया ये सबको
ओके, राजकुमार
I have to
सोच के देखना।
भाटी, राजकुमार भाटी की बारी है, राजकुमार भाटी की बारी है, राजकुमार भाटी के बाद सत्यप्रकाश
justify this now. नहीं नहीं नहीं, ये लेफ्ट पे अटैक है, ये लेफ्ट पे अटैक है, आप मेरे
एक मिनट में बोल दो फिर आप आना।
मिश्रा की बारी है।
को जस्टिफाई करने दीजिए।
सर, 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 सीटों।
विवेक जी, विवेक जी।